उड़न खटोला चित्र कथा केवल पठन ही तू हंसिका मम्मी के साथ बाजार गई खिलोने बाले के पास तरह तरह की गुडिया देखी उसे लाल फ्रोक वाली गुडिया अच्छी लगी मम्मी मम्मी मुझे ये गुडिया ले दो ना कितनी सुन्दर है पास ही नीली फ्रोक वाली गुडिया भी थी और एक उड़न खटोला भी आप ये तीनो खिलोने ले जाए बहन जी मैंने साथ ही बनाए है पर हंसिका की मम्मी ने सिर्फ लाल फ्रोक वाली गुडिया ही ली हंसिका खुशी खुशी घर आई अगले दिन हंसिका ने देखा गुडिया कुछ उड़ास है कल तक तो ये इतनी खुश थी पर आज हंसिका ने अपनी मम्मी से कहा तो वे सोचने लगी शायद वे नीली फ्रोक वाली गुडिया इसकी सहेली थी हमें तीनों खिलोने लेने चाहिए थे तब ये जादा खुश रहती हंसिका मम्मी के साथ फिर से खिलोने वाले के पास गई लेकिन नीली फ्रोक वाली गुडिया तो कोई ले गया था बचा था तो सिर्फ उड़न खटोला हनसिका की मम्मे ने उड़न खटोला खरीदा और वापस आ गई हनसिका ने घर आ कर खुशी-खुशी वे उड़न खटोला गुडिया के पास रख दिया फिर गुडिया से मीठी-मीठी बात करते ना जाने कप सो गई पर सुभ़ हंसिका उठी तो हैरान रह गई उसके खिलोनों की अलमारी में अब ना गुडिया थी और ना उडन खटोला हंसिका दोड़ी-दोड़ी मम्मी के पास गई मम्मी मम्मी गुडिया तो गई साथ में उडन खटोला भी आखिर कहां चली गई हंसिका की इत्ती सुन्दर गुडिया कहीं उसे उड़न खटोले पर बैट करतो अभी वे यह सोच ही रही थी तभी गुडिया की खिलकिलाहत चुनाई दी वही उड़न खटोला नीचे उत्रा उसमें गुडिया भी थी और उसकी सहेली सरीता भी गुडिया ने अपनी सहेली सरीता से हंसिका की मम्मी को मिलवाया फिर हस कर कहा मैं उड़न खटोले पर बैट कर अपनी सहेली सरीता से मिलने गई थी कुछ देर बाद सरीता ने सबसे विदाली उड़न खटोला उसे छोड़ कर वापिस आ गया अब गुडिया खुश थी शिक्षा अपनों के साथ रहने से बड़ी और कोई खुशी नहीं है